हेलो पैट लवर्स आप लोगों कई पर फिर से स्वागे थे आपके अपने यूट्यूब चैनल एस्टी पैट केर में आज हम आज की वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं कि डोग शो के अंदर डोग जो है वो रिंग के अंदर कैसे ट्रीटमेंट मतलब कैसे शो करते ड दोग्स को तो यह अभी अपने पास में कुछ यह फोजी भाई है यह रिवाडी से कुछ जर्मन शेफर डोग लेकि आए थे तो यह उनके डोग्स हैं यह डोग शो में जाने से पहले तोड़ा वार्म अप करवा रहे हैं उनको तोड़ा ग्रूमिंग वगर वार्म अप दे इसको म refer करवा रहे हैं और अभी रिका डिखाते हैं रिंग के अंदर कैसे करते हैं मतलब कैसे क्या करवाया जाता है तो आप देक्ते डॉक म सबसे प 주ject करके खड़ा किया जाता है ने देखे जितने ये डोग खड़े हैं, इनका एक पैर आगे एक पैर पीछे हैं तो ये stacking होती है, इसको बोलते है stacking ये stacking करके डोग को खड़ा किया जाता है, इसमें angulation चेक कर जाता है डोग का angulation और ये सब चीज़े फिर इसके बाद में dog की running करवा के देखी जाती है कि आपका dog आपके कितनी command को मान रहा है आपके साथ कितना चल रहा है आपके कितनी command को वो follow कर रहा है ये सब देखा जाता है ये है staking तो ये सब अपने dog को stack करके दिखा रहे है इसमें कुछ double coat के German shepherd है आप देखिए और अभी इसके बाद में हम आपको दिखाएंगे कि dogs को इसके बाद में मतलब रिंग के चारो तरफ उसके running करवा के देखा जाते है कि वो अपने owner को कितना follow कर रहा है अब ये देखिए ये चला के देखाए जा रहे है dog को कितना follow कर रहे है इसमें friends आप ये देखोगे ये dog जो है आगे पीछे पैर रखके चलना ये main होता है मतलब दोड़ना main नहीं होता कि कुछता दोड़ रहा है मतलब आपका dog दोड़ रहा है वो नहीं फिर उसके बाद में पिर आपके dog के है मतलब port size क्या है grooming आपने अपने dog के कैसे कर रखी है वो सब देखा जाता है आपके dog के teeth, ear size हाईजिन, कितना personal मतलब कितना clean and neat आप डोग है ये सब चीज़े देखी जाती है फिर उसके बाद में अवोर्ड दिया जाता है डोग को अभी देखिए अभी ये height, angulation, court size ये सब जेजिस जो है देख रहे है ये particular मतलब हर किसी dog का अपना देख रहे है जेजिस तो अब इसके बाद ही ये decide करेंगे कि कौन सा डोग champion है अब किस डोग को champion बनाना है ये देखिए best of breed अब दूसरे डोग का नंबर ये जो फोजी भाई जो अपने रिवाड़ी से लेके आए थे इनके डोग का नंबर आ गया है ये देखिए ऐसे ये running करवा के देखे जाते है डोग की ये देखिए डोग के चलने के style देखिए आप सब डोग का इस चलने के style है न ये ही मेन होता है कि आपको डोग आपको इस तरह से follow कर दोता है ये देखिए आप enjoy कीजिए इसको इस दोग शो के अंदर ये वैसे तो ये शिट्जू special डोग शो था बट हम थोड़ा लेट पहुंचे थे तो शिट्जू को शिट्जू के जो रिंग्स थे उनको हम कवर नहीं कर पाए और जितना कर पाए है उतना आपको दिखा रहे हैं आप पूरी वीडियो देखिए तो अब आपको कैसे अपने डोग को तियार करना है इसके लिए आपको नोलीज हो जाती है और फ्रेंड्स ये मैं बताना चाहता हूँ कि डोग शो जो हैं काफी प्रकार के डोग शो होते हैं कुछ केसे के डोग शो होते हैं कुछ कलब नाइन के डोग शो है तो और कुछ ओपन कर दोग को त्रेक्रिया का दोख सोता यह के इसके पेपर भी होते हैं Mike के साथ पेपर मिलते हैं अगर आपके पास्तिर केंडिया के डोग के प्रिठील के हैं लोग के कैनल कलब ऑफ इंडिया के पिपर से हैं तो आप उस डोग जोग लेंदर आप अपने डोग को उतार सकते हैं यह देखिए फ्रेंड यह है वर्कंग वर्कंग शेफर्ड डॉग मतलब वर्कंग क्लास डॉग जिसको बोलते हैं जिनको के मैंडली कार्णिंग के लिए बेसिकली यह इसको बोलते हैं बेल्जिम शेफर्ड यह बेल्जिम शेफर्ड डोग है काफ़ इंटेलिजेंट काफ़ काम डोग होते हैं मतलब ओनर की फुल कमांड को मानने वाले डोग है इंटेलिजेंट की यह बात बताता हूँ इसके पीछे है black german shepherd आप देख सकते हो इस वाली dog show में इस वाली dog ने जो है ये जो Belgium shepherd है इसी ने award जीता है first award इसी को मिला है और मैं जो जैसे बता रहे था भी dog show कई परकार के होते है open dog show भी होते है rkcai dog show भी होते है kcai dog show भी होते है अगर आपके पास KCI के पेपर्स है तो ही आप अपने डोग को KCI के डोग शो में उतार सकते हैं अगर आपके पास में कैनल कलब ऑफ इंडिया के पेपर्स है तो ही आपका डोग उसमें उतरेगा और जब dog show में हम अपने dog को उतारते हैं तो इसके भी कुछ शर्ते कुछ नियम कानून होते हैं जैसे कि एक particular कुछ fees होती है entry fees वो आपको पे करने पड़ती है और फिर आपको अपने dog का ना आप मतलब registration करवाना पड़ता है अपने dog का फिर आप रिंग के अंदर dog को उतार सकते हैं अगर आप भी ऐसे dog show में अपने dogs को उतारने के interested है तो अपडेट लेते रहें dog show का और अपने dogs को उतारिए और जो भी हो अपने dogs को देखिए कि आपके dog में कितना potential है और इसके लिए training की बड़ी ज़िरूरत होती है dog को तो पहले training दिलाएए अपने dog को ताकि आपका dog अगर dog show में उतर रहा है तो कुछ ना कुछ जीत के ही आए यह देखिए आप इस dog को भी देख सेके इसका चलने का style कैसे है यह जो running करते है इसमें यह जो चलने का style यह main focus main point होता है dog का यह winner dog है लोंग कोर्ट जर्मन शेफर्ड में जो फोजी भाई का dog है यह तो मतलब अगर आप कोई dog पालते हो अच्छे से किसी dog को पाल रहे हो अच्छे से उसके care कर रहे हो treatment कर रहे हो तो आपको अपने dog को dog show में उतारने चाहिए dog show में उतारने के लिए अपने dog की proper training इसमें dog show की एक अलग training होती है obedience की अलग training होती है तो कोई भी अच्छे से trainer को लेकर कुछी भी अच्छे से trainer से contact करके आपको अपने dog की training करवाने बड़ी जरूरी है और जब आपके dog की training हो जाती है तो फिर आप जैसे भी आपके शहर में अनियर बाय अगर कहीं पर भी dog show होता है तो आप पता लगए यह उस dog show का कहां पर dog show हो रहे हैं और फिर contact कीजिए जो भी dog show को organize करवा रहे हैं उनसे contact करके अपने dog को उन dog show में उतारिए और आप भी अ हम उसे त्यार कैसे करते हैं तो त्यार कौन करेगा त्यार को दिसली ट्रीनर करेगा तो सबसे पहला तो काम होता है कि तो अच्छे quality का dog लीजिए उसके बाद में अच्छा trainer लीजिए ताकि वह आपको डूग पट्रेंड कर सके को रिंड करने के बाद में कौन सब आरे कि द उतार सकते हैं अब मैं दिखाता हूं आपको ये जो टोक्षो में जो उत्रे हुए हैं ये डॉबर में डोबरमेन काफ़ी लोयल ब्रीड होता है फ्रेंड से वैसे तो लोगों के अंदर हुआ है कि डोबरमेन देकार ब्रीड होता है मतलब कि अग्रेसिव ब्रीड है नो डाउट अग्रेसिव ब्रीड है ये पर अग्रेसिव ब्रीड होने के साथ साथ में ये काफ़े loyal भी breed है ये एक तरह से ऐसा बोला जा सकता है ये single owner breed होती है जो इसको पालता है उसके लिए तो ये जान भी दे सकता है पर बाकी कोई इसको handle कर सके वो depend करता है कि आपने अपने dog को कितना socialize किया है अगर आप अपने dog को time to time तरीके जे socialize करते हो management dogs है और ये देखिए अब इनका भी देखिए almost देखेंगे आप तो dog show के अंजर जब डोग को उतारा जाता है तो ये देखिए running कराई जाती है उसका stacking का style देखा जाता है और उसके fur मतलब उसका port size क्या है उसका teeth कैसे है उसकी grooming कैसी है इन सब चीजों को notice किया जाता है आप ये देखिएगा फिर उन सब चीजों को notice करने के बाद में फिर जजी decide करते हैं कि कौन सा dog winner हो सकता है और कौन सा नहीं हो सकता है तो क्या कमी रह जाती है आपको वह भी पूछने जरूरी ये dog फो में जादा निए जिससे कि मेरे dog के अंदर क्या कमी रह गी है so that next time जब आप आए तो अपने dog की वह कमी पूरी करके आए ताकि आपका भी dog winner बन सके इसके अंदर तीन ट्रोफिया होती है first, second and third तो अगर ट्राइ कीजिए कि आपका dog फर्स्ट ही ट्रोफिय जीते तो फर्स्ट ट्रोफिय जीतने के लिए ओधिस बात है बेस्ट ट्रेनिंग इतने अच्छी ट्रेनिंग होगी उतना अच्छा आपका dog ट्रीट मतलब परफॉर्मेंस करेगा और जितने अच्छी प्रोफियमेंस आपको dog की होगी उतना ही बैटर आपको रिजल्ट मिलेगा यह देखिए यह स्टेकिंग यह मतलब वर्मप कर रहे हैं अपने डोग का कैसे खड़े होना है कैसे आपको फोलो करना है हमारी कमांड्स को यह सब देखिए आप यह जर्मन ट्रेफर्ड डोग है यह जो फोजी भाई इनका कैनल रेवाडी हर्याने के अंदर है तो इन्होंने नंबर तो दिया नहीं हमें पर अगर आपको डोग्स चाहिए होना तो काफी अच्छे मुझे जितना परस नहीं लगा कि अच्छे क्वालिटी के डोग यह रखत है अपने पास में त्योंकि इनके इस डोग को अगर आप देखेंगे इसका नाम आइधिंक रैंबो था तो अगर आप इसको देखोगे तो यह भी काफे इच्छा डोग है और यह जो है बिशोन फ्राइग का डोग शो हुआ था जिसमें के इस बिशोन फ्राइग ने फर्स स्क्राइब कीजिए ज्यादा ज्यादा शेयर कीजिए और बैल आइकन जरूर दबएए ताकि टाइम तो टाइम आपको नौटिफिकेशन मिलता रहे है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आपका दिन सुब रहे जैहीं